हेलो दोस्तों, Aryavart study में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम जानेंगे sankhya paddhati नंबर सिस्टम के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण गणित का चैप्टर है। इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, तो हम इसके बारे में जानते हैं, जिसमें प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं और भी भाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं, ये सभी हैं। इनके बारे में हम आज जानेंगे, ये क्या कहलाते हैं और किस तरह हम इसको, इन संख्याओं को पहचान सकते हैं। तो सबसे पहला है प्राकृतिक संख्याएं। तो प्राकृतिक संख्याएं कौन सी संख्याएं कहलाती हैं? तो प्राकृतिक संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो हम गिनने के लिए प्रयोग करते हैं। मींस काउंट करने के लिए हम क्या करते हैं, प्राकृतिक संख्याओं का उपयोग करते हैं। तो वस्तुएं, वस्तुओं को गिनने में प्रयोग करते हैं, गिनने में प्रयोग करते हैं। तो कौन-कौन से हैं, इसके एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। तो इसमें आएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच और भी ऐसे ही संख्याएं जो भी आते जाएंगे अनंत तक, वे सभी क्या कहलाएंगे, प्राकृतिक संख्याएं। मींस एक से लेके अनंत तक क्या कहलाएंगी हमको, प्राकृतिक संख्याएं कहलाएंगी। अब नेक्स्ट है पूर्ण संख्याएं। तो पूर्ण संख्याएं क्या होंगी, प्राकृतिक संख्याओं में शून्य जोड़ देने पर, मिलाने पर वो क्या बन जाती हैं, पूर्ण संख्याएं। जैसे प्राकृतिक, प्राकृतिक संख्याएं, संख्याओं में शून्य को मिलाने पर, शून्य को मिलाने पर पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं, है ना, पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं। अब कैसे, अब प्राकृतिक संख्या क्या है, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव, ऐसे ही करके सिक्स, सेवन, एट, नाइन अनंत तक, ये क्या कहलाती है, प्राकृतिक संख्या। अब इसमें क्या करेंगे हम, जीरो से स्टार्ट करेंगे, है ना। इसमें एक से स्टार्ट हुआ था, एक दो तीन चार पाँच, है ना। ऐसे ही अगर हम इसमें जीरो से स्टार्ट करते हैं, मीन्स जीरो शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये सभी छः, सात, ये सभी ऐसे ही बढ़ते जाएँगे अनंत तक। तो ये क्या कहला जाएँगे? पूर्ण संख्याएँ। अब प्राकृतिक संख्याएँ वन से स्टार्ट होती हैं और पूर्ण संख्या क्या होती हैं? ज़ीरो से स्टार्ट होती हैं, है ना। अब ऐसे ही आ जाएगा पूर्णांक संख्याएँ। तो पूर्णांक संख्या में अब क्या होता है? तो पूर्णांक संख्या में क्या होता है? अब इसमें हमने प्राकृतिक संख्या में क्या किया? एक से लिया, है ना, एक से स्टार्ट होती है। पूर्ण संख्या में क्या हुआ? ज़ीरो से स्टार्ट हुए। तो पूर्णांक संख्याएँ किससे स्टार्ट होंगी? मीन्स ऋणात्मक तक जाएँगी, है ना। अभी तक हमने ज़ीरो तक देखा, अब ऋणात्मक तक जाएँगी। तो पूर्ण संख्या में कैसे होंगे? पूर्णांक संख्याएँ में तो प्राकृतिक संख्याएँ, प्राकृत संख्याओं में में शून्य को मिलाने पर शून्य एवं ऋणात्मक ऋणात्मक संख्याओं को मिलाने पर, संख्याओं को मिलाने पर बनने वाली संख्या क्या होती है? बनने वाली या प्राप्त होने वाली संख्याएँ वाली संख्याएँ क्या होती हैं? पूर्णांक संख्याएँ। अब इसका एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। तो जैसे अब हमने लिखा minus four, minus three, minus two, minus one. अब माइनस वन के बाद क्या आएगा? Zero, one, two, three, four. अब ऐसे ही आगे बढ़ते जाएँगे five, six, seven, eight, nine, ten अनंत तक, है ना। तो यहाँ क्या होता है, माइनस की भी संख्या क्या होती है, इसमें ऐड हो जाती है, ज़ीरो तो है ही है। तो ये क्या कहलाएँगे? पूर्णांक संख्याएँ। अब आते हैं हम सम संख्याएँ में। तो सम संख्याएँ क्या कहलाती हैं? इवन नंबर। तो क्या कहलाते हैं ये सम संख्याएँ? इवन नंबर। वे संख्याएँ जो दो से पूर्णतः विभाजित होती हैं उन्हें सम संख्याएँ क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? सम संख्याएँ। वे वे संख्याएँ जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं, विभाजित हो जाती हैं।
अब जैसे दो से कौन कौन सी संख्या विभाजित हो जाती हैं, सबसे पहले हम सम संख्या के एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, है ना, फिर ग्यारह तो हो गई नहीं, बारह, ऐसे करके जितनी भी संख्याएं आती हैं वे क्या कहलाएंगी? सम सम संख्याएं जो दो से विभाजित हो जाए, पूर्णतः विभाजित हो जाए। अब दो दो से विभाजित हो जाएगा, चार चार भी दो से विभाजित हो गया जाएगा। तो ऐसे ही क्या कहलाती हैं, ये क्या कहलाती हैं? सम संख्याएं, सम संख्याएं। अब आती है विषम संख्याएं। तो विषम संख्याएं कौन सी संख्याएं कहलाती हैं? तो विषम संख्याएं कहलाती हैं वे संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती हैं, है ना। वे संख्याएं वे संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती हैं, विभाजित नहीं होती हैं। जैसे एग्जाम्पल वन, वन दो से नहीं होता है, है ना, थ्री, फिर फाइव, सिक्स हो जाता है, सेवन, नाइन, है ना। अब ऐसे ही जो भी आते जाएंगे अनंत तक, वे संख्याएं क्या होती हैं जो दो से विभाजित नहीं होती हैं, तो वो क्या कहलाएंगी? विषम संख्याएं। अब अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर्स, है ना। तो अभाज्य संख्याएं कौन से कहलाएंगी? वे संख्याएं जो वे संख्याएं जो जो स्वयं स्वयं और एक से विभाजित होती हैं, एक के अलावा किसी अन्य से विभाजित नहीं होती हैं, है ना। वे संख्याएं जो स्वयं और एक के अलावा एक के अलावा किसी किसी अन्य संख्या से विभक्त नहीं होता है, नहीं होती है, उसे क्या कहते हैं? अभाज्य संख्या। वे अभाज्य संख्या होती हैं।
अब जैसे इसका एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, तो अभाज्य संख्या क्या कहलाती हैं? वे संख्याएं जो स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से विभक्त नहीं होती हैं, वे अभाज्य संख्या हैं। तो इसमें आते हैं क्या क्या, दो, है ना। सबसे पहले एक तो हो गया, अब आती है दो। तो दो क्या है? दो के अलावा किसी और संख्या से विभाजित नहीं होगा, है ना। एक, एक से तो होगा ही, अब दो अपने मतलब दो से विभाजित हो जाएगा। अब ऐसे ही तीन, तीन भी एक से विभाजित होगा और खुद से, स्वयं मतलब खुद से तीन से विभाजित होगा। इसके अलावा किसी और नंबर या संख्या से विभाजित नहीं होगा। अब नेक्स्ट है फाइव, तो फाइव भी क्या है? खुद से विभाजित होगा, मीन्स पांच से ही विभाजित होगा और एक से विभाजित होगा। ऐसे ही आएगा अब ग्यारह, सत्रह, फिर सत्रह के बाद उन्नीस। तो ये क्या कहलाएंगी? अभाज्य संख्या, जो कि एक से और खुद से ही विभाजित होती हैं, तो वे क्या कहलाती हैं? अभाज्य संख्याएं। अब आती हैं भाज्य संख्याएं। तो भाज्य संख्याएं कौन सी कहलाएंगी? तो भाज्य संख्याएं में क्या है? वे संख्याएं जो, वे संख्याएं, वे संख्याएं जो एक और और वे संख्याएं जो जो स्वयं और स्वयं और एक के अलावा एक के अलावा अन्य किसी संख्या से पूर्ण विभाजित हो जाए, अन्य किसी संख्या से पूर्णतः विभक्त हो जाए, विभक्त हो जाए, तो वे क्या कहलाएंगी? भाज्य संख्याएं, भाज्य संख्याएं हैं। तो इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं तो क्या होगा। अब इसमें क्या होंगे, जैसे है फोर, अब फोर क्या है, एक इसका डेफिनेशन क्या है? वे संख्याएँ जो स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी संख्या से पूर्णतः विभाजित हो जाए, है ना, विभक्त हो जाए। तो एक से भी हो रहा है और किसी अन्य संख्या फोर क्या है, फोर किससे हो रहा है? टू से विभाजित हो रहा है, दो दूनी चार होता है ना। अब दो तो हो नहीं सकता, तीन भी नहीं हो सकता, क्योंकि दो किसी से भी नहीं होता है विभाजित, है ना, स्वयं के अलावा और एक से। लेकिन चार से स्टार्ट होती है क्या? भाज्य संख्याएँ। तो ये क्या होती है? दो से विभाजित हो जाता है और एक से विभाजित होता है। अब इसके आगे जो है चार के बाद क्या आता है? छह। छह भी तीन से विभाजित हो जाता है, है ना, और एक से विभाजित होता हो जाता है और स्वयं से भी विभाजित हो जाता है। फिर आता है नेक्स्ट एट। एट क्या होता है? एक से विभाजित हो जाता है, दो से विभाजित हो जाता है, चार से विभाजित हो जाता है और स्वयं से भी विभाजित हो जाता है। तो ऐसे ही और भी आ जाएँगे नाइन, है ना, टेन, ऐसे ही नंबर आते जाएँगे जो कि भाज्य संख्याएँ हैं। अब नेक्स्ट है परिमेय संख्याएँ। तो परिमेय संख्याएँ कौन सी संख्याएँ कहलाती हैं? तो वे संख्याएँ, परिमेय संख्याएँ की डेफिनेशन क्या है? वे संख्याएँ, वे संख्याएँ जो जिन्हें हम क्या कर सकते हैं, जिन्हें P अपॉन क्यू मीन्स हम बटे में, है ना, बटे में लिखते हैं ना, दो बटे तीन, तीन बटे चार, ऐसे टाइप से के रूप में लिख सकते हैं, है ना, के रूप में लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है। तो वे क्या कहलाएँगी? परिमेय संख्याएँ। जैसे वे कहलाएँगी परिमेय संख्याएँ। अब जैसे इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं तो बटे में क्या क्या होती हैं, जैसे तीन बटे चार, पाँच बटे छः, है ना, ऐसे ही अब जैसे आ गया चार, तो ये भी एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या क्यों है? क्योंकि चार के बटे में हम एक भी होता है ना, तो ये चार बटे एक हो गया ना, तो ये परिमेय संख्या ही कहलाएगी। तो दो भी एक परिमेय संख्या है, है ना। अब जैसे 2.3 है, है ना, दो दशमलव तीन है, तो ये भी एक परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, तेईस बटे दस लिख सकते हैं, है ना। इसको हम अगर भिन्नों में कन्वर्ट करेंगे, मीन्स भिन्न में बदलेंगे, तो ये हो जाएगा तेईस बटे दस, तो ये एक परिमेय संख्या बन जाएगी ना। तो इसको भी हम क्या करेंगे, परिमेय संख्या लिख सकते हैं, है ना।
तो अब नेक्स्ट है अपरिमेय संख्याएँ, मींस परिमेय संख्या के अपोजिट, उल्टा। तो अपरिमेय संख्या में क्या होता है, वे संख्याएँ जिन्हें हम p अपॉन क्यू मींस बटे में नहीं लिख सकते हैं, वे संख्याएँ, वे संख्याएँ जिन्हें हम, जिन्हें p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, के रूप में नहीं लिख सकते, नहीं लिख सकते, तो वे क्या कहलाएँगे? वे अपरिमेय संख्याएँ हैं। क्या है? अपरिमेय संख्याएँ, अपरिमेय संख्याएँ हैं। जैसे अब जैसे वे संख्या जिन्हें हम p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते वे अपरिमेय संख्या कहलाएँगे। जैसे करणी में होते हैं, है ना, करणी रूट अंडर रूट टू, अब इसको हम क्या कर सकते हैं, p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, तो ये क्या कहलाएँगे, एक अपरिमेय संख्या है। जैसे और अंडर रूट फिफ्टीन है ना, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, करणी के अंदर है, अब इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, तो ये भी क्या कहलाएँगी, एक अपरिमेय संख्या कहलाएँगी। और नेक्स्ट है जैसे फाइव की घात क्या है, वन अपॉन थ्री या वन अपॉन टू है ना, तो वन अपॉन थ्री मीन्स ये भी क्या आ जाएगी, बराबर हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा यहाँ तीन, है ना, करणी फाइव की क्या आ जाएगी तीन, तो ये भी क्या है, एक अपरिमेय संख्याएँ हैं। अब इसमें और एक चीज एक है पाई, तो ये पाई जो है ये भी एक अपरिमेय संख्या कहलाती है, है ना। अब बोलोगे कि पाई का मान क्या होता है, बाईस बटे सात होता है, है ना, बाईस बटे सात होता है ना इसका। लेकिन जब ये बाईस बटे सात के रूप में ही होगी तभी ये परिमेय संख्या कहलाएगी, नहीं तो ये क्या कहलाएगा, पाई के रूप में है तो ये अपरिमेय संख्या कहलाएगी। और अगर कहीं बाईस बटे सात लिखा है तो वो परिमेय संख्या कहलाएगी, लेकिन अगर पाई के रूप में लिखा है तो ये अपरिमेय संख्या ही कहलाएगी। अब आती है वास्तविक संख्याएँ। तो वास्तविक संख्याएँ क्या कहलाती हैं, तो वे सभी परिमेय तथा अपरिमेय संख्या क्या क्या है, वास्तविक संख्याएँ। सभी परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ, संख्याएँ क्या कहलाती हैं, वास्तविक संख्याएँ, वास्तविक संख्याएँ हैं।
सभी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं क्या हैं? वास्तविक संख्याएं हैं। जैसे एग्जाम्पल, हम वास्तविक संख्याएं में क्या लेंगे? परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या क्या है? One upon two, three upon four, ये क्या है? परिमेय संख्या है। और अपरिमेय संख्या अभी हमने बताया, ये है अंडर रूट टू, करणी दो और करणी पंद्रह। तो ये सब क्या कहलाएंगी? वास्तविक संख्याएं में आएंगी, है ना। अब नेक्स्ट है काल्पनिक संख्याएं। तो काल्पनिक संख्याएं कौन सी संख्याएं कहलाती हैं? तो वे संख्याएं जो ऋणात्मक संख्याओं का वर्गमूल लेने पर संख्याएं बनती हैं ना, वे संख्याएं, वे संख्याएं जो ऋणात्मक संख्याएं, ऋणात्मक संख्याएं, संख्याओं का वर्गमूल, वर्गमूल मीन्स करणी, वर्गमूल लेने पर बनती हैं, लेने पर बनती हैं, वे कहलाती हैं क्या? काल्पनिक संख्याएं। काल्पनिक संख्याएं हैं। जैसे अब क्या करेंगे, वर्गमूल ये हमने लिख लिया करणी, और इसमें क्या बोला, वे संख्या जो ऋणात्मक संख्याओं का वर्गमूल लेने पर, ऋणात्मक संख्या मीन्स माइनस टू करणी माइनस थ्री, है ना। ऋणात्मक संख्या क्या है, माइनस दो माइनस तीन, और इसका वर्गमूल मीन्स करणी। तो ये जो ऐसी ही संख्याएं क्या कहलाएंगी, माइनस में और करणी के अंदर, तो ये कहलाएंगी काल्पनिक संख्याएं। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया, जो कि है प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक, सम संख्याएं, विषम संख्याएं, अभाज्य संख्याएं, भाज्य संख्याएं, परिमेय संख्याएं, अपरिमेय, वास्तविक और काल्पनिक संख्याएं। तो ये क्या है, ये सभी हमने कंप्लीट करा दिया। आगे भी और वीडियो हम इसी से रिलेटेड बनाएंगे। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।